StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable।
Hi everyone, welcome to StudyIQ. Friends, एक काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक आप लोगों ने सुना होगा, आप लोगों को पता भी होगा कि कोई भी आपकी वाटर बॉडी, जैसे कि अटलांटिक ओशियन और पैसिफिक ओशियन की अगर मैं बात करता हूं तो उनके वाटर एक दूसरे से intermix नहीं होते। हालांकि मैं हमेशा geography क्लास में बोलता हूं कि नदियां पंछी पवन के झोंके, कोई सरहद इन्हें ना रोके, लेकिन यहां सवाल कुछ अलग है। यहां सवाल क्या है? सवाल यहां पे क्या नजर आता है कि basically at this particular place if I will be talking about the movement of water in the Pacific और in the Atlantic Ocean, so what you will found कि there is a division between both the water. आज हम यही एनालिसिस करने वाले हैं कि ये वाटर दोनों हैं तो पानी ही, तो फिर क्यों नहीं intermix होते? एज सच कोई फिजिकल बाउंड्री भी मुझे वहां पे नजर नहीं आती। यही आज का टॉपिक ऑफ डिस्कशन रहेगा। तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं कि ऐसा मिक्सिंग intermixing क्यों नहीं देखने को मिलती। इस वीडियो की इसकी पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप Kapil Bhardwaj official Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, और अगर आप मुझसे बातचीत करना चाहते हैं तो कपिल डॉट भारद्वाज 2022 पे मुझे डायरेक्टली इंस्टा हैंडल पे मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि अटलांटिक और पैसिफिक ओशियन का पानी जो है वो एक दूसरे में मिक्स क्यों नहीं होता विदाउट एनी फिजिकल बाउंड्री। ठीक है, सवाल ये है हमारा। तो जब मैं सवाल नजर आता है कि ऑब्वियसली पैसिफिक है काफी बड़ा ओशियन है, अटलांटिक है काफी बड़ा ओशियन है, पैसिफिक तो इतना बड़ा ओशियन है कि आपका वन थर्ड अर्थ के लगभग एरिया को इवन ये ऑक्यूपाई कर लेता है। और आती है अटलांटिक की बात, तो हाँ मैंने माना कि अटलांटिक की दोनों साइड पे काफी ज्यादा लैंडमास तो है, डेफिनेटली आपका नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका है, उधर यूरोप और अफ्रीका है, बट स्टिल अगर मैं बॉटम में बात करूं तो देयर इज अ प्लेस कि जहां पे आपका वाटर intermix तो हो सकता है बट स्टिल intermix नहीं हो पा रहा, तो उसके कारण आज हम जानने की कोशिश करेंगे। अच्छा, ऐसी चीजें तो आपने काफी सारी देखी होंगी वैसे कि जिनका आपको पता होगा कि कुछ चीजें intermix हो जानी चाहिए बट लेयर अलग-अलग नजर आती है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आप ऑयल में मिक्स करते हो वाटर को तो ऑयल और वाटर की लेयर अलग-अलग नजर आती है। इसी तरीके से आप देखते हो कि आइस जो है वाटर पे फ्लोट करती है। सिमिलर वे में अगर मैं बात करूं कि अगर मिल्क से हम जो क्रीम निकालते हैं तो डेफिनेटली क्रीम का लेयर, लेयर जो है वो अलग हो जाता है। तो मेरे पास काफी ऐसे फिनोमिनाज हैं, इन सब फिनोमिना से मुझे कॉमन चीज जो नजर आती है वो आती है इनकी डेंसिटी। ठीक है जी हाँ, डेंसिटी जो है वो एक ऐसा कॉमन फैक्टर है इन सब में जो इनको क्या करता है, डिफरेंशिएट करता है, एक लेयर को दूसरी लेयर से अलग बनाता है। और राइट here आपके जो पैसिफिक ओशियन है और अटलांटिक ओशियन, उनके वाटर के अंदर भी डेंसिटी का डिफरेंस है। लेकिन ये जो डेंसिटी का डिफरेंस है ये काफी सारे फैक्टर से नजर आता है। वो क्या फैक्टर है आज एनालिसिस करके जानते हैं। सबसे पहली चीज मुझे यहाँ पे नजर आती है इनकी केमिकल कंपोजिशन। जी हाँ, इन वाटर की जब केमिकल कंपोजिशन की जब मैं बात करता हूं, मतलब, मतलब इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज, इनके अंदर कौन से कौन से एजेंट है, कौन से कौन से सॉल्ट देखने को मिलते हैं, इस चीज की जब मैं बात करता हूं तो डेफिनेटली मुझे पता लगता है कि इनकी कंसंट्रेशन काफी अलग है।
और जब अलग है तो डेफिनेट सी बात है वो इनके अंदर क्या करेगी, डिफरेंस क्रिएट करती है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप जानना ही चाहते हैं तो आप देख सकते हैं कि काफी बार आपने क्या किया होगा, बेसिकली लैब में एक्सपेरिमेंट किए होंगे जिसके अंदर आप एक सॉल्यूशन से क्या बनाते थे, क्रिस्टल पार्टिकल्स बनाते थे। वो क्रिस्टल पार्टिकल एक सॉल्यूशन से कैसे बन सकते हैं? इन द सिमिलर वे हम ओशियन वाटर से सॉल्ट बनाते हैं, वो कैसे बन सकता है? बेसिकली इनकी कंसंट्रेशन जो है वो अलग होती है। तो राइट here मुझे पता लगता है कि दोनों की कंसंट्रेशन, केमिकल कंपोजिशन जो है it is not same, that's why एक डिवीजन जो है वो दोनों के बीच में देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो दूसरा मेरे पास आता है जो फैक्टर, वो फैक्टर नजर आता है आपका हेलोक्लाइन। ये हेलोक्लाइन क्या होता है? देखिए, मान लो इस ग्लास के अंदर आपने पानी डाला, ठीक है ना, आपने जैसे ही ग्लास के अंदर वाटर डाला वो फ्रेश वाटर था। इसके बाद मैं दूसरे वाटर की बात करता हूं और दूसरा वाटर क्या होगा, वो वाटर था जिसके अंदर आपने कुछ सॉल्ट को एड ऑन किया, तो आपको पता लगेगा थोड़ी देर में जो आपकी लेयर है वो अलग-अलग डिवाइड हो जाती है। जी हाँ, यहाँ पे भी यही चीज देखने को नजर आती है कि सैलिनिटी जो पैसिफिक ओशन की है और सैलिनिटी जो अटलांटिक ओशन की है वो दोनों एक दूसरे को डिवाइड करती हैं, और जो लाइन आपकी डिफरेंट सैलिनिटी को सेपरेट करती है उसी को हम क्या बोलते हैं, हेलोक्लाइन बोलते हैं। तो राइट देयर मुझे एक हेलोक्लाइन नजर आता है क्योंकि दोनों की सैलिनिटी अलग है। और इवन पैसिफिक और अटलांटिक की ही नहीं, मैं यहाँ पे बात करूं तो बे ऑफ बंगाल की सैलिनिटी आपके अरेबियन सी की सैलिनिटी से डिफरेंस है, और इसीलिए वहां पे भी वाटर की इंटरमिक्सिंग इतनी ज्यादा नहीं हो पाती। इवन अगर मैं बात करूं आपके मेडिटेरेनियन सी का जो वाटर है वो अटलांटिक से बहुत ज्यादा intermix नहीं होता, उसका कारण भी सैलिनिटी होता है। जब आप देखोगे, इवन आपने सुना होगा डेड सी के बारे में, कभी सुना है डेड सी के बारे में? डेड सी के बारे में एक अमेजिंग प्रॉपर्टी ये है कि डेड सी के अंदर even the human being can float, मतलब फ्लोट, तैर सकता है। अगर उसको तैरना नहीं आता तो भी वो क्या करेगा, डूबेगा नहीं, सिंक नहीं होगा। उसका कारण क्या है? उसका कारण एक ही नजर आता है, और वो कारण ये है कि वहां पे सैलिनिटी इतनी ज्यादा है कि वाटर की डेंसिटी बहुत ज्यादा हो जाती है, और अगर वाटर की डेंसिटी ज्यादा है तो डेफिनेटली हमें समझ आता है कि बायंसी फोर्स वाटर देगा, और उस बायंसी फोर्स से ह्यूमन बीइंग जो है वो सिंक नहीं कर पाएंगे। सो राइट देयर मुझे नजर आता है कि डेफिनेटली आपके सोल्ट से जो है डेंसिटी चेंज होती है, और डेंसिटी के चेंज होने की वजह से एक लेयर जो है वो क्रिएट होती है, उसी को हम क्या बोलते हैं, हेलोक्लाइन के नाम से जाना जाता है। और वो हेलोक्लाइन लेयर आपके पैसिफिक और अटलांटिक के अंदर भी डेफिनेटली नजर आती है। नेक्स्ट हम बात कर सकते हैं कोरियोलिस फोर्स की। ये कौन सा फोर्स होता है? कोरियोलिस फोर्स तो आज तक हमने नहीं सुना, सुना है क्या कभी? जी हाँ, बिल्कुल सुना होगा। लेकिन आज एक अच्छी चीज बताता हूं मैं कोरियोलिस फोर्स के बारे में, और वो ये है कि कोरियोलिस फोर्स रियल में no force is there. In reality Coriolis force कोई भी फोर्स नहीं होता है। तो फिर क्या होता है? ये एक इंपैक्ट होता है। किस चीज का इंपैक्ट? तो देखिए यहां पे आपको पता होगा कि अर्थ के बारे में जब हम बात करते हैं तो डेफिनेटली you are aware कि अर्थ क्या है आपका, Earth is rotating from west to east, ठीक है, Earth is rotating from west to east and now if Earth is rotating from west to east, तो मुझे क्या देखने को मिलेगा कि इसी रोटेशन की वजह से आपके विंड मूवमेंट के ऊपर, आपके एरोप्लेन्स के ऊपर, आपके वाटर मूवमेंट के ऊपर एक इंपैक्ट नजर आता है। और वो इंपैक्ट क्यों होता है यहाँ पे जरा देखने की कोशिश कीजिए। अगर आप अर्थ के रोटेशन की बात करते हैं तो ऑन एन एवरेज लगभग अगर मैं बात करता हूं एक लेमैन की टर्म में अगर मैं बात करूं तो earth take 24 hours for this rotation. इस रोटेशन के लिए अर्थ कितना टाइम लेती है? 24 आवर्स। अब मुझे एक बात बताइए, यहां पे जो पार्टिकल है एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट, वो पार्टिकल भी रोटेट करेगा और डेफिनेटली मुझे यहाँ पे सरकमफ्रेंस काफी लॉन्ग नजर आ रही है। और अगर मैं यहां बात करता हूं तो डेफिनेटली इस पॉइंट पे भी एक पार्टिकल रोटेट करेगा जिसकी circumference in comparison to this वो स्मॉल है। तो क्या मैं ये नहीं बोल सकता अगर ये दोनों ही पार्टिकल एक स्मॉलर सरकमफ्रेंस पे एक लार्जर सरकमफ्रेंस पे 24 आवर में अपना रोटेशन पूरा कर रहे हैं तो स्पीड का डिफरेंस होगा? डेफिनेटली स्पीड यहां पे हाई होती है, इस प्लेस पे स्पीड होती है लो, और रिलेटिव स्पीड के जब देखेंगे तो डेफिनेटली मुझे पता लगेगा ये पार्टिकल ज्यादा आगे निकल जाएंगे डिस्टेंस में in comparison to these particle. That's why आपका कोरियोलिस फोर्स पिक्चर में आता है कि जब एक पार्टिकल को स्ट्रेट फॉरवर्ड हम आगे भेजते हैं तो मुझे पता लगता है कि यहाँ पे पार्टिकल जो है जहां पे जाना था इसको ये पीछे रह जाता है और पार्टिकल आगे निकल जाता है। और जब वहां से आपका यही फिनोमेना नीचे की तरफ देखने को मिलता है तो आई गेट टू नो कि ये पार्टिकल आगे निकल जाएगा और ये वाले पार्टिकल को क्या होगा, पीछे देखने को मिलेगा। तो ये चीज मुझे नजर आती है। एंड इस केस में मुझे एक कंक्लूजन नजर आता है कि कोरियोलिस फोर्स हमेशा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में राइटवर्ड लगेगा और सदर्न हेमिस्फीयर में आपका लेफ्टवर्ड फोर्स लगेगा। That is as simple as that. ठीक है, जैसे कि आप लोग जब बस में ट्रैवल करते हो, ट्रेन में ट्रैवल करते हो, तो व्हाट यू विल फाउंड, आप देखोगे कि बाहर आपको क्या दिखता है, रोटेशन नजर आता है। किसका? ट्रीज का। डेफिनेटली ट्री के रोटेशन नजर आता होगा क्योंकि रिलेटिव आपकी स्पीड आ गई है अब अर्थ के साथ में, इसलिए कोरियोलिस फोर्स वहां पे भी इन्फ्लुएंस डालता है। तो definitely everything which is moving with respect to the earth उसके ऊपर कोरियोलिस फोर्स आता है और वो कोरियोलिस फोर्स कहां पे लगेगा, आपके वाटर मूवमेंट पे भी लगेगा, जिसकी वजह से आपके कुछ इस टाइप के सर्कल जो है वो नजर आते हैं। डेफिनेटली अगर वाटर का मूवमेंट इस तरीके से बनेगा तो ये जो मूवमेंट है वो मुझे बताता है कि ये जो दोनों वाटर हैं ये एक दूसरे के अंदर intermix नहीं हो पाएंगे, चाहे वो पैसिफिक हो, चाहे वो इंडियन ओशियन हो, चाहे वो अटलांटिक ओशियन हो। So right there I get to know कि बिकॉज ऑफ दिस सर्कुलेशन आपका वाटर जो है वो ज्यादा intermix नहीं हो पाता, क्योंकि कोरियोलिस फोर्स अपना इंपैक्ट जो है उसके ऊपर काफी ज्यादा हद तक डालता है। Next important thing is the strength of the molecular connection. आप लोगों को पता होगा कि वैसे तो देखो जब भी हम टेम्परेचर को कम करते हैं तो मुझे क्या देखने को मिलता है, I found कि टेम्परेचर कम करने से डेंसिटी बढ़ जाती है। डेफिनेटली आपने देखा होगा काफ़ी सारी चीज़ें जब भी आपकी कूल डाउन होती है तो वह हैवी हो जाती है। इवन एक एयर पार्सल जो कूल होता है तो वो हैवी होता है और हैवी एयर पार्सल सिंक करता है। बट राइट there जब मैं यहाँ पे बात करता हूँ किसकी, आइस की बात कर लो, जब आइस बनती है तो भी तो टेम्परेचर कम हुआ, और टेम्परेचर कम हुआ तो उस हिसाब से आइस भी क्या करना चाहिए, हैवी हो जाना चाहिए, डेंसिटी बढ़नी चाहिए, बट ऐसा नहीं होता। और ऐसा क्यों नहीं होता? क्योंकि वहां पे एक केमिकल बॉन्डिंग होती है जिसका नाम है हाइड्रोजन बॉन्ड, ठीक है, जिसका नाम क्या है आपका, hydrogen bond. In the similar way right here आपको क्या देखने को मिलता है, जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं उनके ऊपर कंसंट्रेशन, उनकी केमिकल कंपोजिशन के हिसाब से उनके जो अपने केमिकल बॉन्ड्स होते हैं, जो केमिकल स्ट्रेंथ होती है, जो मॉलिक्यूल्स के कनेक्शन होते हैं, they are all together different and that's why वो मॉलिक्यूल क्या करते हैं, एक दूसरे के अंदर intermix उस लेवल पे नहीं हो पाते जिस लेवल पे दूसरे ओशियन के पार्टिकल्स intermix हो रहे हैं, ठीक है, क्योंकि कंसंट्रेशन क्या है, चेंज है, तो ऑटोमेटिकली उनकी स्ट्रेंथ ऑफ फोर्सेस जो है वो दोनों की अलग-अलग होंगी, right. Apart from this even हमारे पास एक लेयर होती है थर्मोक्लाइन की। अच्छा, एक एग्जांपल देता हूं, आपकी रियल लाइफ का एग्जांपल आप लोगों के साथ काफी बार हुआ भी होगा। सर्दी में जब आप रोड लगाते हो पानी गर्म करने के लिए, तो काफी बार ऐसा होता है कि आप जल्दी में हैं और आपने देखा कि पानी गर्म हो गया है, ऊपर वाली लेयर आपको गर्म फील हुई और आप नहाने चले गए। थोड़ी देर आपको महसूस होता है कि पानी तो गर्म नहीं हुआ, अब आप इससे नीचे जाते हो तो नीचे का पानी ठंडा निकलता है। बता सकते हो इसका कारण क्या है? इसका कारण बहुत सिंपल है। इसका कारण यह है कि यहां पे भी एक लेयर बनती है जो टेम्परेचर को डिफ्रेंशिएट करती है। एक लेयर थर्मोक्लाइन लेयर है जो कि टेम्परेचर को क्या करती है, डिफ्रेंशिएट करती है। और टेम्परेचर को डिफ्रेंशिएट करने की वजह भी कारण क्या है आपका, डेंसिटी। क्योंकि टेम्परेचर ज्यादा, डेंसिटी कम, टेम्परेचर कम तो डेंसिटी ज्यादा, and that's why one thing is lighter another is heavier, और हैवी और लाइटर पार्टिकल एक दूसरे से क्या हो जाते हैं, सेपरेट हो जाते हैं। ये भी एक रीजन नजर आता है जिसकी वजह से पैसिफिक और अटलांटिक का जो टेम्परेचर है it is not equal, and that's why there is a layer जिसको क्या बोलेंगे हम, थर्मोक्लाइन लेयर। डेफिनेटली आपको एक थर्मोक्लाइन लेयर जो है यहाँ पे नजर आती है। तो ये चीजें मुझे बताती हैं कि इस वजह से एक तो आपका केमिकल प्रॉपर्टीज, एक आपका saline, salinity of the water और एक आपका टेम्परेचर ऑफ वाटर, ये मेजर इंपॉर्टेंट फैक्टर होते हैं जिसकी वजह से एक ओशियन का वाटर दूसरे ओशियन के अंदर intermix नहीं हो पाता। और ऐसा सिर्फ अटलांटिक और पैसिफिक में नहीं होता। इवन अगर आप यहां पे देखेंगे तो we have Baltic सी और इधर आपका नॉर्थ सी है, इन दोनों का वाटर एक दूसरे में intermix नहीं होता। इन द सिमिलर वे जैसे मैंने बताया आपको मेडिटेरेनियन सी का वाटर अटलांटिक के साथ में उस लेवल पे intermix नहीं होता। In the similar way Red Sea का वाटर अरेबियन सी के साथ में, अरेबियन सी का बे ऑफ बंगाल के साथ में, इन सब की कॉन्ट्रास्टिंग प्रॉपर्टी होने की वजह से ये वाटर एक दूसरे से intermix नहीं हो पाते। और ये फिनोमिनाज काफी बार यूपीएससी exam के अंदर पूछे जाते हैं और इन्हीं इन डेप्थ नॉलेज को आपको समझना बहुत जरूरी होता है। इसलिए आप अपनी नॉलेज को इंक्रीज करना बेसिकली स्टार्ट रखेंगे study iq के साथ में। Study IQ is always with you. और एक हेल्पिंग हैंड की तरह study iq लेके आया है आपके लिए एक LIVE FOUNDATION BATCH भी। जी हाँ, pre plus mains LIVE FOUNDATION BATCH। यहाँ पे यही कॉन्सेप्चुअल स्टडी आपको लाइव पढ़ाई जाएगी। इसके अंदर आप अपना फेस टू फेस डाउट्स पूछ पाएंगे। और इंपॉर्टेंट चीज, आपका बैच जो स्टार्ट हो रहा है वो होगा फोर्टीन सितंबर से।
6 PM से आपकी क्लासेस होंगी। तो if you are a working professional तो भी आप इसका फायदा आराम से उठा सकते हैं। एक और इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपका प्री प्लस मेंस बैच की जब मैं बात करता हूं 2023 के लिए अगर, तो ये लास्ट बैच होगा, इसके बाद there is no batch for 2023 at least. तो if you want to build up your foundation, जो कि हर बंदे के लिए जरूरी होता है किसी भी एग्जाम को क्लियर करने के लिए या किसी लाइफ को सक्सेसफुल बनाने के लिए, तो you can enrol right there. अब आप लोगों की नजर गई होगी इसके प्राइस टैग के ऊपर, जो कि नियरली आपको 25,000 नजर आ रहा है। बट यस, यहां पे आप इसको कट कर सकते हैं और आप यूज करेंगे कपिल लाइव का code, you will be getting it at a discounted price of 18,999 only. और यस, इंपॉर्टेंट थिंग इज आपकी क्लासेस geography से ही स्टार्ट होंगी and geography will be taken by me itself, right? Okay guys, then see you there in the class. All the very best. Thanks a lot.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।